Collective nouns क्या होते हैं? What are collective nouns? बच्चों को अगर आप पढ़ा रहे हैं या फिर आप खुद भी समझने के लिए जानना चाहते हैं कि Collective nouns क्या होते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। इस वीडियो में आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। सो, आइए समझते हैं collective noun क्या होते हैं। Collective nouns को हिंदी में हम समूहवाचक संज्ञा बोलते हैं। जैसे कि ये वर्ड ही बता रहा है collective. Collective वर्ड बना है कलेक्ट से। कलेक्ट मतलब एक साथ में, और हिंदी में इसे ही समूहवाचक संज्ञा बोला जाता है। Collective मीन्स समूह। एक समूह में जब हम noun को देखते हैं तो उसे collective noun बोला जाता है। Collective noun को समझने के पहले आपको noun समझना बहुत ज़रूरी है। अगर इसके पहले के वीडियोस अगर आपने नहीं देखे होंगे, noun का, noun के बारे में मैंने डिटेल में बताया है, अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो वो भी देखिएगा, जिससे और भी ज़्यादा चीज़ें आपको क्लियर हो जाएगी। Collective nouns क्या होते हैं? तो collective nouns are name for collection of what? Collective nouns are name for collection of person, place, animals and things. Person, place, animal and thing को जब हम कलेक्टिवली देखते हैं तो उसे हम जो नाम देते हैं उसे हम collective noun बोलते हैं। ये nouns हैं, ये हमने पढ़ा है ऑलरेडी कि noun किसे बोलते हैं, person, place, animal and thing को। मतलब इंडिविजुअली अगर हमने किसी को नाम दे दिया कि ये गर्ल है, ये बॉय है, ये फ़ैन है, ये फ्रूट है, ग्रेप्स है, तो उसे हमने नाम दिया है, वो noun में आता है। बट एक जैसी चीज़ें, फॉर एग्जांपल ग्रेप्स, ग्रेप्स अगर एक साथ बहुत सारे देखते हैं तो आप क्या बोलेंगे? पीपल, पर्सन, आप एक साथ बहुत सारे पर्सन को देखते हैं तो क्या बोलेंगे? आप एक साथ कुछ स्पेसिफिक टाइप के प्लेस को देखते हैं तो क्या बोलेंगे? एक साथ एक स्पेसिफिक टाइप के एनिमल को देखते हैं तो क्या बोलेंगे? एंड एक साथ कोई स्पेसिफिक थिंग को देखते हैं तो क्या बोलेंगे? सो, इसका मतलब हुआ कि किसी एक तरह के noun को हम जब ग्रुप में देख रहे हैं तो उसे हम किस नाम से पुकारेंगे, उसे ही हम collective noun बोलते हैं। जैसे कि हिंदी में समूहवाचक संज्ञा होती है, जो बहुत सारे एक साथ में लोग जमा हो जाते हैं उसे हम भीड़ बोलते हैं। तो भीड़ एक समूहवाचक संज्ञा है और उसे ही english में हम बोलते हैं क्राउड, लोगों की भीड़। तो भीड़ यहाँ पर हो गया समूहवाचक संज्ञा। उसी तरह से क्राउड ऑफ पीपल, तो क्राउड हो गया collective noun, भीड़ हो गया समूहवाचक संज्ञा। सो, हमने person, place, animal and things को कलेक्टिवली एक नाम दे दिया है, उसे ही collective noun बोलते हैं। सो, अब हम और इसे अच्छी तरह समझते हैं कि noun के अंदर आता है क्या, पर्सन। डिफरेंट टाइप के पर्सन्स होते हैं, जैसे गर्ल, बॉय, स्टूडेंट, ये सब पर्सन के अंदर आता है। सो हम इसे एक एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। पर्सन, स्टूडेंट्स, सिंगर, ये लोग पर्सन के अंदर आते हैं। तो जब स्टूडेंट्स एक साथ हैं तो उन्हें हम क्या बोलेंगे? जब हम बहुत सारे स्टूडेंट्स को एक साथ देख रहे हैं तो हम उन्हें क्या बोलेंगे? हम उन्हें बोलते हैं अ क्लास ऑफ स्टूडेंट्स। ये तो हम यूज़ करते हैं हमेशा। अगर बच्चों को भी समझाते हैं तो हमारे लिए काफ़ी ईजी हो जाता है, क्योंकि बच्चे जब क्लास में बैठे होते हैं तो क्लास उसको क्यों बोला जाता है? क्योंकि एक साथ में बहुत सारे स्टूडेंट्स वहाँ पर बैठे होते हैं और कलेक्टिवली, कलेक्टिवली उन्हें क्या बोला जाता है? क्लास। वैसे ही सिंगर्स, जब हम बहुत सारे सिंगर्स को एक साथ में देखते हैं तो उसे हम बोलते हैं अ क्वायर ऑफ सिंगर्स। बच्चों को ये भी आप बहुत इजीली समझा सकते हैं क्योंकि हर स्कूल में एक क्वायर ग्रुप होता है जो सिंगिंग करता है असेंबली में, प्रेयर के टाइम में या फिर फंक्शंस में वो लोग सिंगिंग करते हैं, तो उसे क्वायर ग्रुप बोला जाता है। C H O I R, choir, choir, choir group बोला जाता है। तो बच्चे इस चीज़ को भी बहुत ईजीली समझ पाते हैं। अच्छा, आपके स्कूल में क्वायर ग्रुप होगा ना? क्वायर ग्रुप, हाँ, तो बच्चे बोलेंगे हाँ है ना, क्वायर ग्रुप है ना, क्वायर ग्रुप में हमें सेलेक्ट किया गया था। तो इस तरह बच्चे अगर बोलते हैं तो उनको इमीडिएटली कनेक्शन आ जाता है कि अच्छा ये क्वायर ग्रुप की बात हो रही है। तो वहाँ पर एक सिंगर होता है कि ज़्यादा, तो बोलेंगे ज़्यादा, तो वो ईजीली समझ पाते हैं क्वायर ऑफ सिंगर्स। अब उसी तरह हम प्लेस को समझते हैं। प्लेस क्या क्या हो सकते हैं? Island and mountain. I S L A N D S, islands. S यहाँ पर साइलेंट है और आईलैंड ये है और ये आइसलैंड है। आइस मतलब जो बर्फ होती है वो आइसलैंड, और ये आइलैंड है। आइलैंड्स, जब हम बहुत सारे आइलैंड्स को साथ में देखते हैं तो उसे अ ग्रुप ऑफ आइलैंड बोला जाता है। नॉर्मली ये ई वी एस या फिर एस एस के चैप्टर्स में बच्चों को पढ़ाया जाता है। Then mountain, a range of mountains, मतलब जब बहुत सारे माउंटेन्स एक साथ में होते हैं तो उसे हम अ रेंज ऑफ माउंटेन्स बोलते हैं। ये भी ई वी एस या फिर एस एस के चैप्टर में बच्चों को पढ़ाया जाता है। Then
A litter of kittens. A litter of kittens का मतलब है जब बहुत सारे किटन्स एक साथ में हैं। किटन एक एनिमल है, इसलिए जब हम बोलते हैं अ लिटर ऑफ किटन्स, इसका मतलब बिल्ली के बहुत सारे बच्चे एक साथ में हैं, उसे हम बोलते हैं a litter of kittens.
Then again dog, dog एक एनिमल है, so a pack of dogs, जब बहुत सारे डॉग्स एक साथ में होते हैं तो उन्हें हम अ पैक ऑफ डॉग्स बोलते हैं। और पैक जो एक Collective noun का वर्ड है, इसे और भी चीज़ों के लिए यूज़ किया जाता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ पैक ऑफ डॉग्स ही होता है, पैक ऑफ कार्ड्स भी होते हैं। Then a bunch of keys, ये थिंग है, और अ बंच ऑफ कीज़, जब बहुत सारी कीज़ एक साथ में होती है तो उसे हम बंच ऑफ कीज़ बोलते हैं। Then a bunch of bananas, bananas are also thing, so उसे हम अ बंच ऑफ बनानाज बोलते हैं।
नॉर्मली बनाना, कीज़ ये सब एक साथ में होते हैं, नॉर्मली ये collective ही होते हैं। ब-, बनाना का नॉर्मली बंच होता है, इस कारण से उन्हें हम बंच ऑफ बनानास बोलते हैं और ये ज़्यादा यूज़ होते हैं। इसी तरह कीज़ भी नॉर्मली बंच में ही मिलती है आपको, और इसी तरह ग्रेप्स भी होते हैं, ग्रेप्स भी बंच में ही होते हैं। इस कारण से इनको कलेक्टिवली एक नाम दे दिया गया है ताकि हम इन्हें इस तरह से बोल सकें that I want a bunch of bananas, I want a bunch of grapes. इस तरह से हम इसे संबोधित कर सकें, इसलिए ये collective noun यूज़ किया जाता है। अब ये सवाल है कि इसे learn किस तरह किया जाए, याद नहीं रहते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर जो मैंने collective nouns लिए हैं वो ऐसे collective nouns हैं जो रेगुलर यूज़ में आते हैं। सो, बच्चे जो भी चीज़ों से फैमिलियर हैं या फिर रेगुलरली जो चीज़ों को यूज़ करते हैं उन चीज़ों से उनको कनेक्ट करके समझाइएगा तो वो बहुत ईजीली समझ पाते हैं और उनको याद भी रह जाता है। इसकी बार-बार प्रैक्टिस भी करनी पड़ती है और Collective nouns को learn करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है बच्चों को, बट उसको बार-बार थोड़े समय तक प्रैक्टिस करवाइएगा तो बच्चों को collective noun learn हो जाते हैं। और जब भी उनको स्टडीज़ में कहीं आ रहा है, वो वर्ड आपको मिल गया कि ये वर्ड आ रहा है, ये collective noun यूज़ हो रहा है, तो वहाँ उसे रिमाइंड कराइए कि देखो हमने Collective nouns में ये चीज़ पढ़ी थी तो यहाँ पर इसका यूज़ ये है। तो इस तरह से उनको ये चीज़ें याद रहेंगी। सो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो मेरे चैनल Richa Mehta Education को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे पेज Richa Mehta Education को फॉलो कीजिए। Thank you.